हेलो दोस्तों, कैसे हो सभी लोग? आशा करती हूँ सभी लोग अच्छे होंगे। जय श्री राम। दोस्तों, आज बहुत ही भाग्यशाली दिन है हम लोगों के लिए। तो ये है कल का शाम का वीडियो। तो शाम को हमने सूरन धुल के काट के आज के लिए रखा था सब्ज़ी बनाने के लिए। ये एक दिन पहले ही काटा जाता है, इस वजह से कल काट रहे थे। और ये बहुत ज़्यादा मतलब सेंसिटिव होता है, किनकिनाने लगते हैं हाथ, तो इसलिए इसको कुल्हाड़ी से ही काटना पड़ता है। फिर आराम से चिमटे से उठाकर डालो बाल्टी में, धुलाई करो। तो वैसे ही हमने किया है। और फिर इसको चाकू से धीरे से छोटा छोटा काट लिया था। फिर इसको उबालने के लिए हम रख रहे हैं। पानी में डाल दिया था और खटाई बहुत ज़्यादा मात्रा में डाली जाती है, तो हमने चिमटा से उठाकर सब डाल लिया। इतनी सारी खटाई डाली और उसके बाद नमक डाला। उसके बाद फिर उबालने के लिए रख दिया गैस पर। तो उसको, इसको कम से कम पौन घंटा एक घंटा लगता है। तो उबाल के रख लिया था रात में। उसके बाद सुबह हो चुकी है, फिर आ चुके हम नहा धोकर किचन में। फिर उसको छील कर निकाल लिया था खटाई सुबह, और फिर छील लिया था। तो लहसुन इसमें बहुत ज़्यादा पड़ता है सूरन सब्जी में, और ये बहुत ही गर्म होती है सब्जी। ये सर्दियों में ही खाई जाती है, उसके बाद गर्मियों में होली के पहले ही इसको बंद कर दिया जाता है खाना, क्योंकि अगर जो होली के बाद इसको खा लो तो मतलब बाथरूम टॉयलेट नहीं होती है, इस करक रख लेती है जिसको बोलते हैं, तो इसलिए ये बहुत गर्म होता है। तो इस वजह से, और इसमें बहुत सारा मसाला पड़ता है। तो इधर हम बनाने जाते हैं सब्जी रसादार, और इधर हम बनाने जा रहे हैं यही। तो इसमें बहुत सारा लहसुन पड़ता है, तेल पड़ता है, और फिर मसाला डाला और फिर बनाया। आप लोगों ने कैसे मनाया है आज त्यौहार, बनाया है कि नहीं, तो कमेंट करके बताना। सभी लोग, हमको लगता है सभी लोग अच्छे से मना रहे होंगे आज का त्यौहार। बहुत ही 500 वर्ष बाद आज राम लला जी अपने घर पर मतलब पधारे हैं। अपने घर पर होते हुए 500 वर्ष उनको तंबू में बिताना पड़ा। कितनी दुर्भाग्य वाली बात है कुछ लोगों के कारण। तो हर साल मनाया जाएगा ये त्यौहार और अच्छा रहेगा, बहुत ही अच्छा रहेगा। और वीडियो लाइक कर देना दोस्तों। तो इसलिए हमने बनाया है वीडियो, आज हमने ये बना लिया वीडियो। वैसे तो कोई नहीं बनाते हैं, पर बना लेते। हस्बैंड जी के यहाँ ऑफिस में छुट्टी नहीं थी, वहाँ के डायरेक्टर ने कहा नहीं आना है, दोपहर तक ही छुट्टी है। तो फिर वो कह रहे थे जाने के लिए, तो जल्दी जल्दी लगे थे, तो उसमें चाय चढ़ा दी। सब्जी बन चुकी है, खीर बनाने के लिए रखा है, खीर बनाया था, सब सामान बनाया था, सब कुछ बनाया था। फिर उसके बाद भोग लगाया था। तो ये देखिए हम दूध डाल चुके हैं खीर बनाने के लिए, और दूध धड़क गया था, फैल गया था, उबाला गया, फिर उसको हमने पोंछा। फिर इधर उठा के रखा दूध, इस इधर चढ़ा दी कढ़ाइया। तो इसमें हम डालेंगे तेल, उसके बाद बनाना शुरू करेंगे।
पुलाव हमारा बन चुका है, एक उसमें पुलाव बना चुके हैं, सब्ज़ी बना चुके हैं, सूरन की सब्ज़ी बना चुके हैं। उधर छोटे वाले गैस में सिलेंडर में चढ़ा दिया था चाय, क्योंकि हो रही थी देर मतलब हमको जल्दी था तो इस वजह से हमने उसमें चढ़ा दिया। उसके बाद फिर पूजा वूजा की और रैली हमारे यहाँ निकली थी और सभी लोग झंडा लगाए हुए हैं अपने अपने घरों में राम जी का और जल्दी जल्दी से लगे हुए थे हम भी काम करने में। सुबह ही दाल फुलाई थी, सुबह फिर मम्मी ने धोकर पीस दिया। ऐसे तो नहीं उठती हैं पर आज उठ गई जल्दी तो फिर धो के पीस दिया था तो जल्दी हो गया, नहीं और टाइम लगता। फिर हम बनाना शुरू कर दिए हैं। तो दोस्तों वीडियो एंड तक देखते रहना। अब पीछे लगी हुई है आ, हमारे गांव में जो यात्रा निकली थी तो फिर बिटिया ने बनाया था वीडियो, पीछे है एंड में वो भी। और वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना और जय श्री राम ज़रूर कमेंट में लिखना। चीनी डाल दी है खीर में और स्टार्ट कर दिया है बनाना। फिर उसके बाद हम थाल लगा रहे हैं पूजा के लिए, भोग लगाने के लिए। तो हमारी दो जगह स्वेटर भी जल गई है। उस दिन ताप रहे थे, हमारे यहाँ बहुत होती है, इतनी ज़्यादा ठंड हो रही थी कि उंगलियाँ सुबह काम नहीं कर रही थी। फिर हमने गैस में अपनी हाथ सेके तो उंगलियाँ जाके काम करने लगी। लहसुन छील रहे थे तो काम ही नहीं कर रही थी। ये एक हम पूड़ी अलग से निकालते हैं तो दो निका बनाए थे तो एक भोग लगाने के लिए अलग निकालते हैं, उसी में वो रख कर सब भोग लगाते हैं। मंदिर मेरा बहुत छोटा है, पहले से ही बना हुआ है, हमने तो बनवाया नहीं मतलब, तो हम अपने हिसाब से बनवाते हैं। पहले ही मम्मी ने बनवाया था गोल गोल वैसा, तो छोटा सा था तो उसमें थाली भी नहीं रख पाओ, नीचे रख के भोग लगा दिया था। सब ऐसे ही लगाया लगा दिया था, ऐसे रख कर एक पूड़ी पर सब कुछ लगा कर रख के ऐसे ही भोग लगाया था, क्योंकि वहाँ इतनी जगह ही नहीं है मंदिर। मतलब देखो भगवान चाहेंगे तो फिर बढ़िया सा बनवाएंगे। ये छोटा सा है, इस वजह से इसमें पूजा नहीं कर पाते हैं हम अपने मन की। जल का आचमन कराया, आप लोग कैसे मनाए कमेंट में बताना। हमने ऐसे ही पूजा की और फिर आप शाम को बना मनाएंगे दीपावली की तरह, बढ़िया दीपक वगैरह सब जलाएंगे। मिलते हैं लास्ट में।